नमस्तार मैं हूँ गायतरी गुपता और आप देख रहे हैं SPN 9 News और एक बार फिर से मेरा रस्थान दंगाल अपना खास प्रोग्राम में कर आपके सामने हाजिर हूँ और आज अगस्त खतम हो रहा है कल से सितंबर महीने की शिर्वात हो रही है यारी की काउंडाउन शुरू हो रहा है तीन राजयों में विधान सभाशनाओं का चतिसदर मर्देप्रडेश और राजस्थान का राजस्थान को मैं हमेशा गुजरात पार 2 की संग्या देती रही ह और दूंगी भी क्योंकि है यहां पर जो चुनावी दंगल है जो चुनावी यहां पर घटनकरम सामने आ रहे हैं वह वाकई बहुत दिल्चस्प है हमेशा अल्टरनेट सरकार का दौर देखा जाता रहा है राजस्थान में तो क्या इस बार वसंद्रा की होगी छुट्टी औ कि उन्हें जनता का पैसागा भारति जनता परती का लेकिन फिलहार स्थान में अगर अल्टरनेट सरकार का दौर अगर मितिहास देखा जाए तो जाहिर सी बात है कौनगरी सी सरकार बनता है तबhmuky अगर सरकार बननाते है तो मुश्किम में पढ़ेंगी वसुंदर राजे और येकार कि वहां पर कहीं न गजंदा घुटेगा bagsundra पाड़ी जंट पाधी का वसंदर राजे के कारिकार का अगर जिक्र करो तो बाते बहुत की थी उन्हेंने चुनावी घोशना oggi पत्र म और अलबर्स से लेकर दो और सीटे थी जिस पर चुनाव हुआ था उपचनाव हुआ था और वहां पे कॉंग्रेस ने पते हासिल की थी क्या इन उपचनाव को माल ले हम फाइनल लिजर्ट यह कहरा अभी सरासर गलत होगा क्योंकि हम उपचनाव की तर्श पर यह चीज़े नहीं कर सकते हैं कि अगर उपचनाव में हार रही है तो विधान सबाचनाव भी हार जाएगी पार दी लेकिन हाँ वरसुंद्रा राजे क अगर को अगर कोई मार देने के लिए वहां पर खड़ा है तो वह खड़ा है कि युवानेता जिसका नाम है सचीन पालट जो की यूपीय कारिकाल के दोरान मंत्री भी रह चुके हैं अब सचीन पालट जिससे वहां पर अपने नेतरत को साबित कर रही हारा कि कॉंग्रेस मे नेतरत में ही रारस्तान में चुनाव रढ़ा जाएगा क्योंकि रागुल गानी नहीं चाहते हैं कि अशोग गहलोत और सचीन पालट के बीश में जादा मन भेद उबरें क्योंकि महां पर मुख्यमंत्री पत को लेकर लगाता है दोनों ही नेताओं के समर्थक है वह अपनी सियासत करनी कैसे चाहिए ये कहना है वसुन्धरा राजे का उन्होंने कहा है कि सचीन पालट सियासत में नए बच्चे हैं और उन्हें प्रदेश की राजनीती की पहचान नहीं है और राजे ने जयतारर में अपनी गौरव यात्रा के दूस्ते चरण पर आयुजित सभा मे राजे सरकार की उपलब्दियों का गुरगान किया तो वही गौरव यात्रा पर पत्थर बरसाने वालों को भी आड़े हातों लिया उन्होंने अपने पौरे पांच साल के कारों का जिक्र करते वे कहा कि राजे सरकार ने आम जंता की हित में कई नई योजनाओं का शुभा कि राखी की लाज रखें राजस्थान की आवाम उनके लिए और इससे पहले जो और भी बाते थी जो उनने कहा था कि जिस नहां से वहां पर मंदर की राजिटी कर रही है काफी उनको मंदर के दर्शन करते वे देखा देखा जा रहा हारा कि विजे पी तो एक्सपर्ट है अब राहो गांदी भी इसी नक्षे कदम पर चल रहे हैं वो भी एक्सपर्टीज होते जा रहे हैं तो अभी हाली में वो मिश्री मल और लोक मानने संत रूपी मोनी की समाधी पर जाकर उन्हें श्रधांद्री दी थी उन्होंने और संतों का आर्शिवार लियर्हस के राब हमाई समाज में हमाई हिंदोस्तानमें जो इतना इंदोस्तां हिं बाहतं ही होग द Nut Oh Come किसी उम्र का मोहताज नहीं होता है तेलन के लिग कोई विए कोई कम बें भी Kapती है। उल्हें पज़देंसे कम कर्येयर को एक हमग gj। हमक दी हैं वह और सियासी कुषर अपना की सियासी टौर क बच्छे भले ही लग रहे हैं लेकिनक्षेह को यह ही भूलना चाहिए कि तीन उप्चनाओं में अभी साल की शुरुवात में तीन सीटों पर जो उप्चनाओं हुए थे इसमें सचिन पालेट के नत्रत में ही कॉंग्रेस ने सफलता पाई थी तो वह बच्चे कहां से हो गए हैर वो अपने हिसाब से सोचेंगी बहुता तो सब्सक्राबतो, सब्सक्राइब का सब्सक्राइब रिंदा मुझें हैं कहीं नहीं सब की काईशाली की बहुत तारीफ होती है बस राहुल गांधी को अगर छोड़ दिया जाए कुए राहुल गांधी को कम तर आका जाता है इन नेताओं के पेक्षा ने कहा लगा कि वह सुन्या गांधी की बेटें तो जाहिए सी बात है पार्टी की कमान तो उनके ह आज से फिसला तो क्या वाकरी राजनीती के बच्चे ही करार दिये जाएंगे सचिंद पालेट तरह देखना जर्चस्क होगा और अजस्तान में चनावी दंगल जो है वह लगातार अब और भी जारा मजबूत हो रहा है और घटना करम सामने आ रही है अब देखना होगा कि जैसे ही चुनावायों की तरफ से तारीकों का अलान किया जाता है तो फिर और क्या-क्या रणनेती सामने आती है बिजेपी और कॉंग्रेस के और कॉंग्रेस को इस वक्त अपनी पार्टी पर अपने पर फोकस बहुत करना हुआ राजस्तान में क्योंकि दो बड़े नेता स सचीन पार्ट और अशोक गहलोत के बीच में जिस नहीं से गहमा गहमी देखने को मिल रही है इसका पूरा फारा बीजेपी उठा सकती हो इससे कहिना कि कॉंग्रेस को हाल का सामना करना पड़ सकता है रारस्तान विधान सभाचनाओं के साथ साथ आगामी लोक सभाचनाओं झाल